Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारा नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए साइंस सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था फ्रेंड्स, जिसका नाम है chapter number two work and energy. आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर फोर आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। एंड फाइनली आज ये जो चैप्टर है हमारा work and Energy, ये हो जाएगा टोटली कंप्लीट। तो ध्यान से देखिएगा, बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है आप लोग को। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता ही है कि ये जो चैप्टर है हमारा, उसमें हमने ऑलरेडी फर्स्ट सेकंड जो इसके पहले का जो भी लेक्चर्स हुए उसमें हमने देखा है कि वर्क क्या था वो हमने देख लिया, डिस्प्लेसमेंट क्या था उसके बारे में स्टडी कर लिया, फिर एनर्जी कौन से कौन से टाइप्स की थी वो देख लिया, उसके ऊपर कुछ एग्जांपल्स भी सॉल्व कर लिए। तो आज हमें सिर्फ दो टॉपिक के बारे में पढ़ना है, जो कि है फ्री फॉल एंड आप लोग का पावर। तो फ्री फॉल क्या होता है सबसे पहले उसके बारे में चर्चा करेंगे। एक छोटा सा डेरिवेशन है उसके ऊपर, वो भी मैं आपको करा दूंगा। एक फॉर्मूला टाइप है जो कि आपको कुछ चीज एक्सप्लेन करने वाला हूं उसके बारे में। तो फ्री फॉल क्या होता है एग्जैक्टली ये हम आपके बारे में चर्चा करेंगे। तो लेट्स सपोज फ्री फॉल के लिए यहाँ पे एक हम लोग को एक चीज समझना पड़ेगा कि आपका एक लेवल बता रहा हूं यहाँ पे, मैं पहले मैं बना देता हूं फिर आपको मैं एक्सप्लेन करता हूं, ठीक है। This point is A, this point is B and let's suppose this point is C, ठीक है ना, this point is C. Okay, अब ये जो ए बी सी पॉइंट जो यहाँ पे मैं बता रहा हूँ, यहाँ पे अगर मैं मेजर करूँ कि ये पूरा का पूरा जो हाइट है, ये पूरा का पूरा जो हाइट रहेगा वो हाइट रहेगा एच, ठीक है। और इसको मैंने मान लिया कि ये जो डिस्टेंस है वो एक्स है, यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस है वो एक्स है। तो ये कितना हो जाएगा दोस्तों, अगर टोटल हाइट एच है, ये एक्स है, तो ये हो जाएगा हमारा एच माइनस एक्स, करेक्ट है? समझ में आ रहा है दोस्तों मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। अगर ये पूरा एच है और ये इतना एक्स है तो ये हो जाएगा एच माइनस एक्स, करेक्ट है। तो समझ लो ये तीन लेवल है। और फ्री फॉल का मीनिंग सबसे पहले मैं समझाने की कोशिश करता हूं। तो फ्री फॉल का बेसिक मीनिंग ये होता है, कोई भी ऑब्जेक्ट अगर कुछ हाइट से आप गिरा रहे हो, ठीक है ना, जो भी ऑब्जेक्ट जो है ये ए के हाइट से मैं गिरा रहा हूं, समझ लो एक बिल्डिंग है ऊंचा, टेरेस पे से मैं गिरा रहा हूं गिरा रहा हूं तो वो नीचे गिर रहा है। क्यों नीचे गिर रहा है? Because of the gravitational force. Gravity जो हो रही है उसको नीचे खींच रही है। अब वो जो ग्रेविटी उसको नीचे खींच रही है तो उसके बीच में कुछ तो फोर्स लग रहा है, नहीं लग रहा है, सिर्फ और सिर्फ प्योर ग्रेविटी लग रहा है वो ऑब्जेक्ट को नीचे खींचने के लिए। तो अगर दोस्तों ऐसा होता है कि कोई भी ऑब्जेक्ट सिर्फ और सिर्फ ग्रेविटेशन के कारण ही नीचे गिर रहा है, तो वो चीज को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, फ्री फॉल बोलते हैं। ये चीज आपको याद रखना है, ठीक है। तो फ्री फॉल का बेसिक मीनिंग समझ में आ गया। तो हम लोग यहाँ पे तीन कंडीशन के बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहला जो कंडीशन रहेगा यहाँ पे फॉर ए, ए पोजीशन पे अगर मेरा कोई भी ऑब्जेक्ट रखा है मैंने, तो उसके ऊपर क्या हाल रहने वाला है ये हम लोग चीज यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो ए पे जो भी ऑब्जेक्ट होगा दोस्तों वो क्या होगा, अगर मैंने एक बॉल लिया हुआ है और मैं यहाँ पे ए पे खड़ा हूं तो मेरा ऑब्जेक्ट क्या रहेगा, स्टेशनरी रहेगा। यानी कि ए पे जो भी मेरा ऑब्जेक्ट रहेगा वो क्या रहेगा, सबसे पहले स्टेशनरी रहेगा, ठीक है। ये हमने मान लिया क्या रहने वाला है, स्टेशनरी, ठीक है। अब ये स्टेशनरी रहने वाला है, यानी कि एक चीज और है कि यहाँ पे जो इनिशियल वेलोसिटी रहेगी ऑब्जेक्ट की वो क्या रहेगी दोस्तों। अगर मैं बात करूं यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी की, तो ऑब्वियसली मेरा इनिशियल वेलोसिटी यहाँ पे हो जाएगा जीरो, क्योंकि मैंने अगर उसको छोड़ा ही नहीं है, ठीक है, तो रेस्ट पोजीशन में है, तो कोई भी चीज रेस्ट पोजीशन में होता है तो उसका पहले वाला वेलोसिटी यानी इनिशियल वेलोसिटी जीरो होता है। तो अगर हम बात करें काइनेटिक एनर्जी की, काइनेटिक एनर्जी का मतलब क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर। अब वी यहाँ पे क्या ले रहा हूं मैं, यू, क्योंकि इनिशियल वेलोसिटी हमारा यू जीरो हो जाएगा तो बाकी सब जीरो हो जाएगा, यानी कि इन शॉर्ट मेरा काइनेटिक एनर्जी का जो वैल्यू हो जाएगा यहाँ पे जीरो हो जाएगा। समझ में आ रहा है दोस्तों मैं क्या बता रहा हूँ, ठीक है। डायरेक्टली मेरा काइनेटिक एनर्जी का वैल्यू कितना मिल गया, जीरो मिल गया। पोटेंशियल एनर्जी कितना हो जाएगा, पोटेंशियल एनर्जी यानी पीई, तो पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगा यहाँ पे एमजीएच, एमजीएच यानी कि जो भी होता है हमारा फॉर्मूला एमजीएच ही होता है। तो यहाँ पे कोई भी चीज जीरो नहीं है तो एमजीएच डायरेक्टली हो जाएगा, ये आपको समझ में आ गया, ठीक है। तो सबसे पहला कंडीशन यहाँ पे ये हो गया कि kinetic energy zero, potential energy MGH. अब मुझे पता है टोटल एनर्जी का मतलब होता है काइनेटिक एनर्जी को अगर मैं प्लस कर दूं पोटेंशियल एनर्जी से तो हमारा टोटल एनर्जी मिल जाता है। अब टोटल एनर्जी यहाँ पे क्या हो जाएगा, total energy will be equal to kinetic energy zero है प्लस पोटेंशियल एनर्जी एमजीएच है, तो टोटल एनर्जी कितना हो जाएगा, total energy will be equal to MGH. समझ में आया? तो ये हो गया हमारा सबसे पहला इक्वेशन। टोटल एनर्जी हमें क्या मिल गया, एमजीएच मिल गया। समझ में आ रहा है दोस्तों? तो ये हो गया सबसे पहला कंडीशन ए के लिए। अगर मेरा ऑब्जेक्ट रहेगा ए पे पोजीशन पे, तो मेरा जो टोटल एनर्जी रहेगा यानी कि वो ऑब्जेक्ट के ऊपर जितना टोटल एनर्जी काम कर रहा है वो सिर्फ और सिर्फ क्या रहने वाला है, एमजीएच होने वाला है, ठीक है। तो अब ये रफ करता हूं मैं, फिर मैं सेकंड कंडीशन यानी कि बी के ऊपर जब आएगा तो मैं बताता हूं, ठीक है। ये आपको याद रखना है, पहले कंडीशन में टोटल एनर्जी एमजीएच आया, ठीक है। अब फॉर बी, ठीक है, इसको मैं साइड में लिख लेता हूं जो हमारा वैल्यू आया था कि पहले कंडीशन में टोटल एनर्जी का वैल्यू कितना आया, एमजीएच आया, ठीक है ना। ये इक्वेशन नंबर वन मैं ऐसे साइड में लिख के रखता हूं। अब मैं बात करूंगा यहाँ पे सेकंड पोजीशन के लिए फॉर बी, बी के लिए कैसा आएगा। तो बी के लिए भी अगेन अगर बात करूं मैं तो ऑब्जेक्ट को मैंने रिलीज कर दिया, रिलीज कर दिया और बी तक पहुंचा वो, ठीक है, बी तक वो पहुंच रहा है। तो यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि ये जो है उसने एक्स डिस्टेंस कवर किया रहेगा। अगर मेरा ऑब्जेक्ट यहां से लेके बी तक गिर रहा है यानी कि उसने कितना डिस्टेंस कवर किया, एक्स, यानी कि उसका डिस्टेंस या फिर डिस्प्लेसमेंट बोल लो, तो उसका कितना हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। ये एक चीज समझ में आ गया। अब यहाँ पे एक चीज मैं बात करूं कि ये कंडीशन में इनिशियल वेलोसिटी तो जीरो ही था, ठीक है, इनिशियल वेलोसिटी जो था वो क्या था, जीरो था, लेकिन यहाँ पे जो डिस्टेंस उसने कवर किया वो कितना कवर किया, एक्स डिस्टेंस कवर किया, ठीक है, ये चीज आपको समझ में आ गया। अब जब वो गिर रहा है यानी कि उसके ऊपर एक एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो है वो भी काम कर रहा है, तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी यानी कि ए का जो वैल्यू है वो जी ले सकता हूं मैं, यानी कि ग्रेविटी का जो वैल्यू है वो ले सकता हूं। अब एक चीज यहाँ पे ये है कि एक फॉर्मूला आपको पता था काइनेमेटिकल इक्वेशन का, v square is equal to U square plus two A S. ये फॉर्मूला आपने बहुत पहले डिस्कस किया हुआ है नाइन्थ में, फर्स्ट चैप्टर है आपका अगेन। तो v is nothing but final velocity, तो v मैं लिखता हूं यहाँ पे, ठीक है ना, v यहाँ पे लिख रहा हूं मैं फाइनल वेलोसिटी के जगह पे, लेकिन मैं पॉइंट बी पे हूं तो इसके लिए v भी लिख रहा हूं, पॉइंट बी पे हूं that's why v b square ले रहा हूं मैं। U मेरा जीरो है तो zero square plus two multiply by a कितना है मेरा g और s कितना है x, ठीक है ना।
X, okay. अब यहाँ पे वी बी स्क्वायर जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, two g x, zero cancel हो गया तो टू जी एक्स, ये आपको समझ में आ गया। अब एक चीज हमें ऑलरेडी पता है कि काइनेटिक एनर्जी जो होता है वो होता है हाफ एम वी स्क्वायर, और यहाँ पे वी मतलब वी बी का स्क्वायर, समझ में आ रहा है। हाफ काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला है half M V square, mass into velocity, लेकिन वेलोसिटी मेरा इस बार क्या है, वी बी है, उसका स्क्वायर। तो ये वी बी की जगह पे मैं टू जी एक्स लिख सकता हूँ, यस। तो kinetic energy will be equal to half M और वी बी का स्क्वायर यानी कि टू जी एक्स का स्क्वायर, समझ में आ रहा है। तो वी बी के जगह पे मैंने टू जी एक्स लिख दिया। अब उसको आप स्क्वायर कर लो या फिर डायरेक्टली भी आप लिखोगे तो आपका क्या मिलेगा, यहाँ पे एक तरीके से देखोगे अगेन तो kinetic energy is nothing but क्या मिलेगा, देखो हाफ एम ये इधर है, two g x is nothing but four g square x square हो जाएगा, ठीक है, ये आप कर सकते हो। लेकिन एक चीज कंसिडरेशन वाला ये है दोस्तों यहाँ पे कि जो वेलोसिटी जो थी वी बी स्क्वायर का जो वैल्यू था यहाँ पे डायरेक्टली टू जी एक्स था, यहाँ पे हम लोग को स्क्वायर करने की जरूरत नहीं है, यानी कि ये जो स्क्वायर हमने लिखा वो करने की हमें जरूरत नहीं है। इसका मतलब क्या हो जाएगा, आप देखो थोड़ा ध्यान से देखो, मैं आपको समझा रहा हूँ। क्या मैं बता रहा हूँ कि वी बी स्क्वायर जो है वो टू जी एक्स के बराबर है, यानी कि ये पूरा का पूरा वी बी स्क्वायर का ही वैल्यू टू जी एक्स है। तो ये जो वी बी स्क्वायर जो है उसके जगह पे डायरेक्टली मैं टू जी एक्स लिख सकता हूँ ना, करेक्ट है। अब ये जो टू है ये टू है कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो हमारा काइनेटिक एनर्जी का वैल्यू क्या मिलेगा हम लोग को, ये टू ये टू कैंसिल, एम बचा जी बचा एक्स बचा, तो एम जी एक्स, समझ में आया। तो काइनेटिक एनर्जी कितना बचा, एम जी एक्स बचा। ओके, अब ये चीज आपको समझ में आ गया, kinetic energy is equal to M G x. अब यहां पे हम लोग पोटेंशियल एनर्जी भी निकाल सकते हैं। तो पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, अगर आप मैं बात करूं एम जी एच, ठीक है ना, पोटेंशियल एनर्जी का जो मेरा फॉर्मूला होता है वो एम जी एच होता है। लेकिन यहां पे अगर आप पहुंचोगे तो मेरा हाइट के रेफरेंस में ग्राउंड से लेके कितना हाइट है यहाँ पे, एच माइनस एक्स है। समझ में आ रहा है दोस्तों, यहाँ पे मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं कि जो मेरा टोटल जो डिस्टेंस है यहाँ पे एम जी, पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है, mass into gravity into height. लेकिन हाइट यहाँ पे क्या है, ग्राउंड, कोई भी चीज का हाइट मापते तो हम लोग ग्राउंड से मापते, तो ग्राउंड से लेके बी पॉइंट तक का हाइट कितना है, एच माइनस एक्स है। यानी कि इस बार मैं जो मेरा एच था फॉर्मूले में एम जी एच, उसके जगह पे मैं क्या लिखूंगा, एच माइनस एक्स, ठीक है, ये लिखूंगा। तो हमारा पोटेंशियल एनर्जी कितना हो जाएगा, पोटेंशियल ये तो अलग हो गया, इसको अलग कर दो, ये काइनेटिक एनर्जी अलग है, ये पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला है M G H minus x, तो ये हो जाएगा M G H minus M G x, ये हो गया पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला, ठीक है। अब we know the total energy formula, क्या होता है total energy, total energy is equal to M G, sorry, total energy is equal to potential energy plus kinetic energy. तो काइनेटिक एनर्जी कितना है मेरा, kinetic energy M G x है, ठीक है ना, एम जी एक्स है, और पोटेंशियल एनर्जी कितना है हमारा, M G H minus M G x है। तो ये M G x minus M G x cancel हो जाएगा, यानी कि टोटल एनर्जी यहाँ पे फिर से आ रहा है एम जी एच, समझ में आया। तो टोटल एनर्जी कितना मिल गया, एम जी एच मिल गया।
समझ में आ रहा है? तो यहाँ पे सेकंड कंडीशन में भी आप देखोगे तो आपको जो टोटल एनर्जी का पहले में वैल्यू मिला वो एमजीएच मिला, सेकंड में भी जो टोटल एनर्जी का वैल्यू मिला वो अगेन एमजीएच मिला। अब तीसरा कंडीशन में भी आप देखोगे तो तीसरा कंडीशन जो है आपका वो भी सेम आपको क्या मिलेगा, एमजीएच ही मिलेगा, जो कि मैं डायरेक्ट आपको बता रहा हूं। यहाँ पे मैं सॉल्व करने की जरूरत नहीं मेरे को, क्योंकि ऑलरेडी मेरा कैलकुलेशन किया हुआ है। तो टोटल एनर्जी मेरा थर्ड कंडीशन में भी एमजीएच ही आएगा। यानी कि इन शॉर्ट जो हमारा यहाँ पे एक तरीके से बोलोगे कंक्लूजन जो आया, यहाँ पे हमने इतना सारा चीज देख लिया, तो कंक्लूजन क्या आया मेरा कि चाहे मैं ए पॉइंट पे रहूं, चाहे मैं बी पॉइंट पे रहूं, चाहे मैं सी पॉइंट पे रहूं, हर जगह मेरा जो टोटल एनर्जी होगा वो क्या होगा, सेम होगा, जो कि एमजीएच यानी पोटेंशियल एनर्जी के बराबर हो जाएगा। तो यही यहाँ पे प्रूफ करके मुझे दिखाना था इस पर्टिकुलर टॉपिक के माध्यम से। क्लियर है दोस्तों? तो यहाँ पे ऑलरेडी हमने देख लिया कि ए पॉइंट पे और बी पॉइंट पे सेम आ रहा है, तो ऑब्वियसली सी पॉइंट पे भी सेम ही आएगा। ये हमारा प्रूफ होता है यहाँ से कि चाहे मैं बिल्डिंग से एक बॉल गिरा रहा हूं तो वो ऊपर से जब गिर रहा है तो ऊपर का पोजिशन, चाहे बीच का लेवल का पोजिशन, चाहे वो नीचे गिर रहा है तब का पोजीशन, तीनों के तीनों पोजीशन में उसके पास जो टोटल एनर्जी जो काम कर रही होगी, जो उसके ऊपर टोटल एनर्जी जो लग रही होगी वो दोस्तों क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा, कांस्टेंट रहता है। ये आपको बस याद रखना है, ठीक है। तो यही था दोस्तों हमारा फ्री फॉल का टॉपिक, एंड फ्री फॉल का मीनिंग तो मैंने आपको पहले ही बता दिया था। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं हमारे आखिरी टॉपिक की तरफ, जिसका नाम है पावर। ये बहुत ही मजेदार एंड बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। आप सभी को पता है अपने घर में पावर होता है, ठीक है। तो वो पावर एग्जैक्टली क्या होता है, क्योंकि पावर को हम लोग बहुत सारे टर्म्स एंड कंडीशन के ऊपर अप्लाई करते हैं, ठीक है। तो पहले हेडिंग डाल देता हूं मैं पावर का, ठीक है, this is power. Okay, what do you mean by power? Okay, अब पावर की अगर मैं बात करूं दोस्तों, एक बहुत ही अच्छा कंसेप्ट है। Power is nothing but work done per unit time. एक फॉर्मूला होता है, आपको याद रखना है। पहले मैं इसका डेफिनेशन लिखा दूं। पावर मैंने क्या बोला, it is nothing but work done, work done per unit time. यानी कि इसका एक सिंपल सा स्वीट सा फॉर्मूला हो गया कि कितना आप लोग काम कर रहे हो, यानी कि पावर इज इक्वल टू कितना आप काम कर रहे हो, कितना आप वर्क कर रहे हो, ठीक है, और कितने टाइम में कर रहे हो या फिर कितने टाइम में हो रहा है, जो भी काम हो रहा है कितने समय में हो रहा है, उसी चीज का मतलब होता है पावर। शॉर्टकट में लिखें तो P is equal to W upon T. This is the formula of power. And again unit की अगर मैं बात करूं तो जो पावर का यूनिट होता है ना, ये आपको याद रखना है। पावर का जो सबसे बेस्ट यूनिट जो माना जाता है, वर्क का यूनिट आपको पता है जूल होता है, टाइम का सेकंड होता है, तो जूल अपॉन सेकंड। तो जूल पर सेकंड जो होता है वो पावर का यूनिट होता है, और जूल पर सेकंड को ही हम लोग लिखते हैं वैट में। कभी कभी इसको किलो वैट में भी लिख सकते हैं, जो कि अगर 1000 के फॉर्म में रहेगा तो हम लोग इसको लिख सकते हैं। तो ये छोटा सा डेफिनेशन है। अगर आपको कोई पूछता है what do you mean by power, तो आप सिंपल सा डेफिनेशन बोल सकते हो, power is nothing but work done per unit time, and formula होता है power is equal to work done upon time, W upon T, unit is joule per second, और डायरेक्टली आप वैट लिख सकते हो, किलो वैट भी लिख सकते हो। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ एक चीज आपको समझ में आ गया। और एक और पा, पा, पावर जो है इसको हॉर्स पावर में भी लिखा जाता है, अभी भी लिखते हैं बहुत लोग, पहले के जमाने में लिखा था। तो एक हॉर्स पावर का जो वैल्यू होता है ना दोस्तों, वो होता है 746 वाट। आपने सुना होगा बहुत सारी जो बड़ी बड़ी गाड़ियां होती है ना, फरारी, फिर लैम्बोर्गिनी, ऐसे बड़ी बड़ी गाड़ी होती है, उसमें लिखा रहता है इतना हॉर्स पावर की गाड़ी है, इतने हॉर्स पावर की गाड़ी है। यानी कि हॉर्स पावर क्या है कि उसके पास जो इंजन है उसमें इतना वैट का 746 वैट का उसके अंदर इंजन के अंदर पावर जनरेट हो रहा है, पावर डेवलप हो रहा है, इसके लिए उसको वन हॉर्स पावर का वैल्यू यहाँ पे माना जाता है। तो किसी किसी का लाइक 500 हॉर्स पावर, 1000 हॉर्स पावर, इतने इतने पावरफुल इंजन होते हैं उसमें, ठीक है। तो ये था पावर के बारे में। अब इसके ऊपर एक छोटा सा न्यूमेरिकल है वो मैं सॉल्व कराऊंगा, फिर हम लोग आज का जो लेक्चर है स्टॉप करेंगे एंड उसी के साथ हमारा जो चैप्टर है वो हो जाएगा टोटली कंप्लीट। तो ध्यान से देखिएगा कि क्या न्यूमेरिकल है, बहुत ही मजेदार एंड छोटा सा न्यूमेरिकल है और ये जो फॉर्मूला मैंने लिखा है ना यही आपको काम आने वाला है। तो अगर आपने ये चीज समझ लिया तो आप लोग का पूरा ये जो चैप्टर है मतलब कंप्लीट हो जाएगा और आप लोग को ये चीज समझ में भी आ जाएगा, ठीक है। तो ये चीज आपने समझ लिया, पावर क्या था, ओके, छोटा सा डेफिनेशन था, ओके। अब एक छोटा सा न्यूमेरिकल है वो भी मैं करा देता हूं, ठीक है। तो न्यूमेरिकल इस प्रकार, एक लड़की है, ठीक है ना, स्वराली नाम की। तो नॉर्मली उसमें उसको बोला गया है कि वो लड़की जो है it takes 20 seconds to carry a bag bag weight 20 KG, यानी कि 20 किलो का एक बैग है, समझ लो सामान है, कोई भी सामान है 20 किलो का, उसको मुझे उठाना है, ठीक है। 20 किलो के बैग को उठाने के लिए वो जो लड़की है स्वराली, उसको 20 सेकंड लग गए। 20 किलो के बैग को उठाने के लिए उसको 20 सेकंड लग गए। कितने हाइट तक उठाया उसने? जमीन से लेके 5 मीटर के हाइट तक उठाया, ठीक है ना, हाइट होगा तो जमीन से लेके 5 मीटर के हाइट तक उठाया वो 20 किलो के बैग को, उसको 20 सेकंड लग गए। तो उसमें क्वेश्चन ये पूछा है कि कितना पावर उसने लगाया होगा, कितना पावर यूज किया होगा वो बैग को उठाने के लिए। तो यहां पे क्या क्या दिया हुआ है, सबसे पहले हमारे पास दिया हुआ है कि जो उसका बैग का वजन है यानी कि मास जो है वो कितना है, 20 किलो है। टाइम कितना लग रहा है उसको, 20 सेकंड लग जा रहा है, ठीक है, समझ में आ रहा है दोस्तों यहाँ पे मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ, टाइम 20 सेकंड लग जा रहा है। फिर से अगर मैं बात करूं कि इसकी जो हाइट है, मतलब जो सामान उसने उठाया कितने हाइट तक उठाया, उसने 5 मीटर तक हाइट उठाया, ठीक है ना, 5 मीटर तक उठाया, ये चीज यहां पे दिया हुआ है, ठीक है। अब यहां पे सवाल ये उठता है, हमें क्वेश्चन ये पूछा है कि कितना वर्क होने वाला है, सॉरी कितना आ, एक तरीके से आप बोलते हैं पावर उसने जनरेट किया, यानी कि पी का वैल्यू निकालना है, पावर का वैल्यू निकालना है, question mark. We know the formula, अभी अभी फॉर्मूला हमने डिस्कस किया कि power is nothing but work done per unit time. लेकिन उसके पहले एक चीज पता होना चाहिए कि पावर अगर मुझे निकालना है, ठीक है, पावर मुझे निकालना है तो मेरे पास वर्क होना चाहिए और टाइम होना चाहिए। टाइम तो मेरे पास है 20 सेकंड का, लेकिन वर्क है क्या मेरे पास? देखो वर्क दिया है क्या, यानी कि मुझे वर्क जो है वो नहीं दिया हुआ है क्वेश्चन में, तो पहले मुझे वर्क निकालना पड़ेगा, ठीक है। यानी कि इसको मैं मान लेता हूं 1। अब मुझे वर्क निकालना है तो वर्क का एक फॉर्मूला हमने डिस्कस किया यही चैप्टर में, जिसका नाम है फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। अब वर्क निकालने के लिए फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट चाहिए, डिस्प्लेसमेंट तो हमारे पास है, यानी कि कितना हाइट उठा वो 5 मीटर का, तो हाइट मान लो या फिर डिस्प्लेसमेंट मान लो, एक ही बात है, मतलब इसका वैल्यू है लेकिन फोर्स का वैल्यू है क्या, कितना फोर्स लग रहा है, दिया हुआ है क्या, नहीं लग रहा है। तो सबसे पहले हम लोग इसको भी मान लेते हैं एग्जाम इक्वेशन नंबर 2, और सबसे पहले हम लोग फोर्स का वैल्यू निकालेंगे। तो फोर्स का वैल्यू निकालने के लिए एक फॉर्मूला है हमारे पास जिसका नाम है एमजी, मास इंटू ग्रेविटी। तो मास का वैल्यू दिया हुआ है, ग्रेविटी 9.8 सबको पता है, डाल दो वैल्यू। तो F जो होता है, मास कितना है 20 किलो, ग्रेविटी का वैल्यू होता है 9.8, यहां से हम लोग को F का वैल्यू मिल जाएगा। तो F का जो वैल्यू आ रहा है दोस्तों कैलकुलेट करके, वो आ रहा है 196 न्यूटन। फोर्स का वैल्यू कितना मिल गया यहां से 196 न्यूटन। फोर्स का यूनिट न्यूटन होता है, ये याद रखना, ठीक है। अब ये फोर्स मिल गया तो फोर्स को उठा के सेकंड इक्वेशन में डाल दूंगा, तो put in one, sorry put in second, second equation में डाल दिया तो यहां से वर्क मिल जाएगा। तो work is equal to force into displacement था।
अब फोर्स का वैल्यू मिल गया यहाँ से 196 और डिस्प्लेसमेंट का वैल्यू ऑलरेडी दिया हुआ है फाइव, तो 196 इंटू फाइव कर दोगे आप तो आपको वैल्यू मिल जाएगा जो कि आ रहा है 980। वर्क का आ गया आंसर 980, ये दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया तो 980 आ गया और वर्क का यूनिट होता है जूल, तो आपको वर्क का भी यहाँ पे वैल्यू मिल गया। अब वर्क का वैल्यू मिल गया तो मैं इक्वेशन नंबर वन में डाल सकता हूँ, तो पुट इन वन, ये वैल्यू जो है इसको उठा के वन में डाल दो। तो अब पावर का फॉर्मूला है वर्क अपॉन टाइम, तो वर्क मेरे पास मिल गया यहाँ पे 980 और टाइम मेरे को दिया हुआ है यहाँ पे कितना 20 सेकंड का, तो 20 सेकंड का टाइम दिया है तो डाल दो 20 सेकंड यहाँ से, ठीक है ना, डाल दिया 20 सेकंड का, zero zero gets cancel, 98 divide by two, तो पावर का वैल्यू आ जाएगा 49, ठीक है ना, 49 हो जाएगा, करेक्ट है, 49 वैट, ठीक है ना, वैट 49 वैट। तो पावर का वैल्यू यहाँ पे मिल गया कितना, मतलब वो लड़की को 20 किलो के बैग को उठाने के लिए 20 सेकंड लग रहा था और 5 मीटर के हाइट तक उठाना था, यानी कि उसको कितना ताकत लगाना पड़ा, 49 वैट का ताकत लगाना पड़ा, तब जाके वो बैग जो है उसने 5 मीटर उठा पाया होगा। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये न्यूमेरिकल आपको समझ में आ गया। ऐसे ही टाइप के न्यूमेरिकल्स आपके एग्जाम में पूछेंगे जो कि अगेन बहुत ज्यादा सिंपल होते हैं। एंड इसी के आगे आप देखोगे तो एक और न्यूमेरिकल है जो कि बहुत छोटा है, टाइम कंज्यूमिंग है और इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम का एक छोटा सा फॉर्मूला है, उसको डालना है और वैल्यू आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। ये वीडियो यहीं पर मैं स्टॉप करूंगा क्योंकि ऑलरेडी हमारा जो न्यूमेरिकल है वो खत्म हो चुका है, पावर का टॉपिक भी खत्म हो गया और इसी के साथ हमारा जो पूरा चैप्टर है जिसका नाम है work and Energy, ये भी होता है टोटली कंप्लीट। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही, चैप्टर भी खत्म हो गया, तो जल्द मिलेंगे हमारे एक नए लेक्चर वीडियो में जिसमें आपके लिए एक नया बेहतरीन चैप्टर स्टार्ट करूंगा। कोशिश करूंगा कि चैप्टर नंबर 16 में स्टार्ट कर दूं आप लोग के लिए, ताकि आप लोग जो डिमांड कर रहे हो, ठीक है, वो फुलफिल हो सके। तो जरूर से आप इंतजार कीजिएगा नेक्स्ट लेक्चर का साइंस का, जिसमें हम लोग आपके चैप्टर जो है स्टार्ट करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो एंड ये पूरा का पूरा चैप्टर जो कंप्लीट हुआ ये आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कमेंट करके बताना है, अपनी राय और सजेशन जरूर से देना है दोस्तों। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोगों के साथ, फटाफट से शेयर कर देना। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.